Hello student, welcome to the M study material channel. C के आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे टाइप कन्वर्जन के बारे में। टाइप कन्वर्जन या उसी को हम बोल देते हैं टाइप कास्टिंग, मतलब टाइप को कन्वर्ट करना। टाइप मतलब डाटा टाइप, किसी एक डाटा टाइप को दूसरे डाटा टाइप में कन्वर्ट करना, उसी को बोलते हैं हम टाइप कन्वर्जन या टाइप कास्टिंग। तो टाइप कास्ट या type conversion is basically a conversion from one type to another. एक टाइप से दूसरे टाइप में जो कन्वर्जन करते हैं उसी को हम बेसिकली क्या बोलते थे, टाइप कास्ट या टाइप कन्वर्जन। और टाइप मीन्स डाटा टाइप, एक डाटा टाइप से दूसरे डाटा टाइप में बदलने की प्रोसेस को हम बोल देते हैं type conversion. There are two types of type conversion. दो तरह के टाइप कन्वर्जन होते हैं। पहला होता है इम्प्लिसिट टाइप कन्वर्जन और दूसरा होता है एक्सप्लिसिट टाइप कन्वर्जन। अब इसको याद रखने का तरीका, इम्प्लिसिट जो कंपाइलर खुद से कर दे वो होता है इम्प्लिसिट टाइप कन्वर्जन, और एक्सप्लिसिट जो हम करें बाहर से हम करें जो यूज़र करेगा वो हो जाएगा एक्सप्लिसिट टाइप कन्वर्जन। ठीक है, तो जो बाय डिफ़ॉल्ट कंपाइलर कर देगा वो इम्प्लिसिट टाइप कन्वर्जन और जो फोर्सफुली हम करेंगे वो एक्सप्लिसिट टाइप कन्वर्जन। तो पहला देखते हैं इम्प्लिसिट टाइप कन्वर्जन। ये क्या होता है? It is done by the compiler on its own. ये कंपाइलर खुद से करता है, ठीक है, हमको कोई कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। Generally takes place when in an expression more than one data type is present. ये कब होता है टाइप कन्वर्जन? जब एक ही एक्सप्रेशन में एक से ज़्यादा डाटा टाइप मौजूद हो। जैसे हमने लिखा है ए प्लस बी और एक ए इंट टाइप का है और बी फ्लोट टाइप का है, तो एक इंट और फ्लोट का सम हो सकता है क्या ए प्लस बी लिखा? नहीं। तो वहाँ पे क्या ज़रूरत लगेगी डाटा को बदलने की, क्या किसमें बदलना है, या तो फ्लोट को इंट में बदलो या इंट को फ्लोट में बदलो, ये ज़रूरत होती है। ठीक है, तो एक एक्सप्रेशन में जब एक से ज़्यादा डाटा टाइप आते हैं तब ये टाइप कन्वर्जन होता है। ठीक है, in such condition type conversion takes place to avoid loss of data. ऐसी कंडीशन में क्या होता है, टाइप कन्वर्जन क्यों होता है, डाटा का जो लॉस होता है उसको अवॉइड करने के लिए। जैसे हमने देखा इंट बाय इंट का आंसर क्या आता है, इंटीजर। जैसे हमने लिखा है ट्वेल्व बाय फाइव, तो ये भी इंट है और ये भी इंट है, तो इसका आंसर भी क्या आएगा, इंट आएगा, मतलब टू ही आएगा, टू पॉइंट फोर नहीं आएगा। ठीक है, ये तो इस डाटा के लॉस को बचाने के लिए क्या होता है, टाइप कन्वर्जन। नेक्स्ट पॉइंट है all the data types of the variables are upgraded to the data type of the variables with largest data type. ये हम इम्प्लिसिट पढ़ रहे हैं, और इम्प्लिसिट में क्या होता है, जो भी छोटे डाटा टाइप होता है वो अपने आप जो भी बड़ा डाटा टाइप मौजूद है उसमें कन्वर्ट हो जाता है, कंपाइलर करता है। तो all the data types of the variables are upgraded, upgraded मतलब बढ़ना, ठीक है, तो जो भी वेरिएबल्स का डाटा टाइप है वो अपग्रेड हो जाता है to the data type of the variables with largest data type. उस वेरिएबल के डाटा टाइप में अपग्रेड होता है जो जिसका डाटा टाइप सबसे बड़ा होता है। ठीक है, तो ये हमने डाटा टाइप्स पढ़े हैं, character, short, int, unsigned int, long, unsigned long, float, double, long double. तो कैरेक्टर और शॉर्ट इंट आया तो कैरेक्टर किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, शॉर्ट इंट में। तो एक शॉर्ट इंट था और एक कैरेक्टर था, तो दोनों अब क्या बन जाएंगे, शॉर्ट इंट। ठीक है, ऐसे ही मान लो एक कैरेक्टर है और एक लॉन्ग डबल है, तो जो छोटा वाला है वो किस में अपग्रेड होगा, बड़े में, मतलब ये भी लॉन्ग डबल बनेगा और ये भी लॉन्ग डबल बनेगा। इसको लॉन्ग डबल कौन बनाएगा, कंपाइलर, और फिर दोनों का सम होगा या जो भी ऑपरेशन परफॉर्म होगा।
ठीक है तो सबसे छोटे से बड़े में हो जाएगा। कैरेक्टर शॉर्ट इंट में हो सकता है, शॉर्ट कैरेक्टर शॉर्ट फिर थर्ड पे अगर लगाए तो कैरेक्टर शॉर्ट इंट में भी हो सकता है और इंट में भी हो सकता है, जो भी बड़ा होगा। मान लो तीन वेरिएबल है, कैरेक्टर शॉर्ट इंट और इंट, तो फिर क्या होगा, तीनों किसमें कन्वर्ट हो जाएँगे, सबसे बड़े वाले में, किसमें, इंटीजर में। मान लो ए कैरेक्टर ए है, शॉर्ट इंट बी है और इंट सी है, A plus B plus C करा तो सबसे बड़ा डाटा टाइप कौन सा है, इंटीजर, तो ये तीनों किसमें कन्वर्ट हो जाएँगे, इंटीजर में, और फिर उनका सम होगा। ठीक है, तो ये इंट फिर किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, बड़ा अनसाइंड इंट में। ये सब छोटे फिर इसमें कन्वर्ट होंगे अगर ये आया तो। लॉन्ग होगा, अगर एक डाटा टाइप लॉन्ग होगा और एक कैरेक्टर हुआ, एक इंटीजर हुआ, तो सब किसमें कन्वर्ट हो जाएँगे, लॉन्ग में। लॉन्ग से बड़ा अनसाइंड लॉन्ग, उससे बड़ा फ्लोट, उससे बड़ा डबल और उससे बड़ा लॉन्ग डबल। मान लो एक कैरेक्टर है, एक इंटीजर है, एक फ्लोट है और एक लॉन्ग डबल है, चारों वेरिएबल है, उनको चारों को प्लस कर रहे तो वो चारों पहले किसमें कन्वर्ट हो जाएँगे, लॉन्ग डबल में, क्योंकि सबसे बड़ा क्या है, लॉन्ग डबल। और कौन करेगा, कंपाइलर। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है, it is possible for implicit conversion to lose information. ये पॉसिबल है इम्प्लिसिट कन्वर्जन में कि इन्फॉर्मेशन लूज हो जाए। कैसे हो जाए, देखो यहाँ पे इंट है, इनके आगे कुछ नहीं लिखा, मतलब साइंड है, साइंड इंट किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, अनसाइंड इंट में, क्योंकि ये बड़ी वैल्यू है। तो अगर इंट अनसाइंड इंट में कन्वर्ट हो गया, मतलब कोई भी साइन नहीं, कोई भी साइन नहीं, मतलब पॉजिटिव वैल्यू, मतलब जो सिंबल होता है साइन का वो लॉस हो जाएगा। ठीक है, वो चले जाएगा। तो साइन can be lost, कब साइन लॉस हो जाएगा, when signed is implicitly converted to unsigned, जब साइंड अनसाइंड में कन्वर्ट होगा तो जो आगे प्लस या माइनस का सिंबल रहता है वो लूज हो जाएगा। ठीक है, एग्जाम्पल देखते हैं हम। वॉइड मेन प्रोग्राम लिख रखा है हमने, एक्स में क्या है, इंटीजर एक्स में ten value, integer value, character Y में ए, फ्लोट जेड, है ना। अब हमको करना है x equals to x plus y, x क्या है, इंटीजर, ये भी इंटीजर है और ये वाई क्या है, कैरेक्टर। तो पहले इधर देखो इंटीजर प्लस कैरेक्टर, तो यहाँ पे कंपाइलर खुद से करेगा इम्प्लिसिट, क्या करेगा, ये x क्या है इंटीजर और y क्या है कैरेक्टर, तो इस कैरेक्टर को किसमें कन्वर्ट कर देगा वो, इंटीजर में। तो इंटीजर मतलब आस्की वैल्यू और इस स्मॉल ए की आस्की वैल्यू होती है 97, तो ये y को किसमें कन्वर्ट कर देगा सबसे पहले तो इंटीजर में, और इंटीजर में इसकी आस्की वैल्यू क्या है 97, और x की वैल्यू 10 प्लस 97 मतलब कितना हो जाएगा ये 107, और वो किसमें स्टोर होगा, x में। तो x में क्या वैल्यू आ जाएगी 107। ठीक है, y किसमें कन्वर्ट हो गया, इंटीजर में। ठीक है, अब यहाँ पे देखो z float में z x plus one point zero, x क्या है integer plus one point zero, point zero आ गया मतलब कौन सी वैल्यू होगी, फ्लोट या डबल, है ना। तो अगर फ्लोट मान लेते हैं हम इसको, सबसे छोटी तो फ्लोट ही होती है, तो फ्लोट है और ये क्या है इंटीजर, तो फ्लोट और इंटीजर में बड़ा क्या है, यहाँ देखा हमने फ्लोट और इंटीजर, बड़ा क्या है फ्लोट, तो ये जो इंटीजर है ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, फ्लोट में, ये इंट कन्वर्ट किसमें हो जाएगा, फ्लोट में। तो एक्स की वैल्यू क्या थी टेन, तो वो क्या बन जाएगा अब टेन पॉइंट ज़ीरो, है ना। तो टेन प्लस वन क्या हो जाएगा इलेवन, टेन पॉइंट ज़ीरो मान लो और प्लस वन पॉइंट ज़ीरो, तो ये क्या हो जाएगा इलेवन पॉइंट ज़ीरो। तो जेड में क्या जाएगा इलेवन पॉइंट ज़ीरो, और पॉइंट के बाद छः वैल्यू होती है, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। तो जेड में क्या जाएगा इलेवन पॉइंट ज़ीरो, क्लियर है यहाँ पे। तो ये कन्वर्जन हुआ। तो प्रिंट करना है एक्स की वैल्यू और जेड की वैल्यू, एक्स की वैल्यू परसेंटेज में क्या थी एक सौ सात, फिर कॉमा है, फिर z equals to है और परसेंट एफ़ की वैल्यू तो eleven point six times zero clear है? तो ये था हमारा इम्प्लिसिट टाइप कन्वर्जन एक और एग्जांपल देखते हैं। Integer i equals to sixteen character c equals to d float sum sum equals to i plus c ठीक है, अब यहाँ देखो फ्लोट भी आ गया है इंटीजर भी आ गया है और कैरेक्टर भी आ गया है। तो पहले तो इधर देखो इंटीजर प्लस कैरेक्टर है तो कैरेक्टर है और ये इंटीजर तो कैरेक्टर किसमें कन्वर्ट होगा? इंटीजर में। अब डी है, ठीक है ए की वैल्यू क्या थी? 97 बी की 98 सी की 99 और डी की 100 तो इसकी आज की वैल्यू क्या होगी? 100 तो ये सी की वैल्यू क्या हो जाएगी? 100 प्लस आई की वैल्यू क्या है? 16 तो 100 प्लस 16 क्या हो जाएगा? 116 ये इसकी वैल्यू हो गई 116 ठीक है, और ये स्टोर हो रही है सम में, और सम कैसा है? फ्लोट टाइप का। तो फ्लोट बड़ा या इंटीजर बड़ा? फ्लोट बड़ा। तो इंटीजर वैल्यू किसमें कन्वर्ट होगी? फ्लोट में। तो ये फ्लोट वैल्यू को हम किस, इंटीजर वैल्यू को हम किसमें कन्वर्ट करेंगे? फ्लोट में। तो इसके बाद पॉइंट लग के क्या लग जाएगा? ज़ीरो। क्लियर है? दो कन्वर्जन हुआ तो print F sum percent F sum तो सम की वैल्यू तो क्या थी हमारी? वन वन सिक्स लेकिन ये इधर असाइन हुआ फ्लोट में तो वो किसमें कन्वर्ट हो गया? फ्लोट में। तो पॉइंट के बाद क्या लग जाएगा? छः टाइम्स ज़ीरो। ठीक है, ये था इम्प्लिसिट टाइप कन्वर्जन अब देखते हैं हम explicit type conversion explicit type conversion जो कंपाइलर नहीं करेगा, जो यूज़र करेगा फोर्सफुली तो अभी तक हमने क्या देखा कि छोटे डाटा टाइप किसमें कन्वर्ट हो रहे हैं? बड़े डाटा टाइप में। तो हम इसको इस तरीके से याद कर सकते हैं कि बड़े डाटा टाइप को अगर छोटे डाटा टाइप में कन्वर्ट करना है तो वो किससे होगा? एक्सप्लिसिट टाइप कन्वर्जन या उसको क्या बोल देंगे हम? एक्सप्लिसिट टाइप कन्वर्जन तो इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? टाइप कास्टिंग ठीक है, ये टाइप कन्वर्जन या type casting and it is user defined ये यूजर डिफाइंड है यूजर करेगा। Here the user can type cast the result to make it of a particular data type यहाँ पे यूजर टाइप कास्ट कर सकता है रिजल्ट को, ठीक है, to make it of a particular data type उसको उसके हिसाब से किसी भी डाटा टाइप का बनाने के लिए उसको क्या कर सकता है? टाइप कास्ट तो उसका सिंटेक्स क्या होगा? पहले हमको लिखना पड़ेगा टाइप ठीक है, पहले हमको लिखना पड़ेगा टाइप और फिर जो भी एक्सप्रेशन लिख रहे हैं हम वो ए प्लस बी लिखा तो उसके पहले ए को अगर हमको बदलना है तो उसके आगे क्या लिखना पड़ेगा? टाइप। अगर बी को बदलना है तो उसके पहले क्या लिखना पड़ेगा? टाइप। तो ये टाइप क्या है? एक यूनरी ऑपरेटर है। हमने ऑपरेटर प्रेसिडेंस में देखा था, इसको बोलते हैं टाइप कास्ट। तो ये एक यूनरी ऑपरेटर है। तो पहले को क्या सॉल्व होगा? यूनरी ऑपरेटर। एग्जाम्पल देखते हैं, पहले एक चीज़ समझते हैं। जैसे अभी हमने देखा था इंट को हमने कैरेक्टर इंट में बदला था, लेकिन इंट को अगर कैरेक्टर में बदलना है तो हमको कौन सा करना पड़ेगा? एक्सप्लिसिट टाइप, ठीक है। अगर कोई सी फ्लोट वैल्यू है उसको इंट में कन्वर्ट करना है तो हमको एक्सप्लिसिट करना पड़ेगा, ठीक है। इंट से फ्लोट तो अपने आप हो जाता है, ठीक है, लेकिन फ्लोट से इंट एक्सप्लिसिट होगा। कोई सी डबल वैल्यू को हमको इंट में कन्वर्ट करना है। तो ये एक्सप्लिसिट होगा टाइप लगा के, ठीक है? क्लियर है? एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल है वॉइड मेन डबल वैल्यू ले एक्स में 1.2 इंटीजर सम। अब लिखा sum equals to x plus one, sum integer है, एक्स क्या है? डबल है, प्लस यहाँ पे क्या है? वन है, इंटीजर वैल्यू है, ठीक है। तो हमको क्या करना है, अगर फोर्सफुली, ये तो क्या है डबल है और ये इंटीजर है, तो ये अपने आप अगर कंपाइलर करेगा तो इंटीजर को किसमें कर देगा, डबल में। लेकिन हमको इंटीजर वैल्यू को ही सम करवाना है इस वन को, तो हमको इस एक्स को क्या बनाना पड़ेगा, इंटीजर। ये है क्या, डबल, और इसको एक्स को हमको बनाना क्या है, इंटीजर, क्योंकि वन से जोड़ना है, तो इसको हमको फोर्सफुली क्या बनाना पड़ेगा, इंटीजर। तो टाइप में टाइप डाटा टाइप आएगा, तो इसमें हमने ब्रैकेट में क्या लिख दिया, इंट। तो ये जो एक्स है ये पहले किसमें कन्वर्ट होगा, इंटीजर में, मतलब एक्स क्या था 1.2, तो अब ये इंटीजर में कन्वर्ट होगा, तो इंटीजर में पॉइंट वाली वैल्यू आएगी क्या, नहीं, तो एक्स क्या हो जाएगा अब वन। केवल यहाँ पे एक्स की वैल्यू तो यही रहेगी, लेकिन यहाँ पे अभी एक्स किसमें कन्वर्ट हो गया, वन में, तो इसकी पूरे के एक्स कन्वर्ट होने के बाद वैल्यू क्या हो गई, one plus one, one plus one कितना हो जाएगा, टू। तो सम तो इंटीजर है, तो इसमें क्या असाइन हो जाएगा, टू। तो जब प्रिंट एफ करेंगे तो सम में वैल्यू क्या आएगी, टू। क्लियर है। तो ये हमने फोर्सफुली करा है, डबल को किसमें कन्वर्ट करवाया, इंटीजर में, बड़े डाटा टाइप को छोटे में करवाया, ठीक है। लेकिन हर बार ज़रूरी नहीं है, छोटे को भी बड़े में फोर्सफुली भी करना पड़ सकता है। उसका एग्जाम्पल देखते हैं। Void main integer sum equals to sixteen, count equals to five, एक डबल में लिया मीन। अब mean equals to sum by count था पहले, ठीक है, ये डबल अभी हटाओ, सम बाय काउंट, तो इंटीजर बाय इंटीजर की वैल्यू भी क्या आती, इंटीजर, और वो असाइन किसमें होती है, फ्लोट में, तो पॉइंट के बाद क्या लग जाते हैं, जीरो ना। करके देखते हैं, अगर सिक्सटीन बाय फाइव होता तो इसका आंसर आना क्या चाहिए था, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और थ्री पॉइंट टू। लेकिन अगर इंटीजर बाय इंटीजर होता तो इसका आंसर क्या था, थ्री, ठीक है। अगर डबल नहीं होता तो इसका आंसर क्या था, सिक्सटीन बाय फाइव का थ्री, और फिर थ्री मीन में स्टोर होता, मतलब कौन सी डबल वैल्यू, तो ये बन जाता three point zero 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 छः बार, ठीक है। लेकिन अभी हमको क्या चाहिए, यहीं पे ही थ्री पॉइंट टू चाहिए, तो हम क्या कर रहे हैं, ये डबल है, इन दोनों में से किसी को भी एक को क्या बना दो, डबल, तो हमने इसके आगे ब्रैकेट लगा के क्या लिख दिया, डबल, मतलब टाइप, टाइप के लिए डबल। तो ये सम, अब यहाँ पे क्या होगा, पहले यूनरी ऑपरेटर ये परफॉर्म होगा, तो सम जो इंटीजर वैल्यू थे सिक्सटीन वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, डबल में, मतलब ये हो जाएगा sixteen point zero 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 zero. फिर डिवाइड वो होगा काउंट से, काउंट तो इंटीजर है फाइव, तो अब ये देखो डबल डिवाइड बाय इंटीजर, ठीक है, तो इंटीजर और डबल जब डिवीजन होगा तो आंसर किसमें आएगा, बड़े वाले डाटा टाइप में, मतलब डबल में। यहाँ अपने आप इम्प्लिसिट भी हो रहा है कि ये अपने आप किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, डबल में, ठीक है। और इसका आंसर क्या आएगा, फिर आएगा थ्री पॉइंट टू, क्योंकि पॉइंट में वैल्यू है, तो इसका आंसर आएगा थ्री पॉइंट टू और फिर पॉइंट के बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच छः वैल्यू टू और फाइव टाइम ज़ीरो और वो स्टोर होगा मीन में, क्योंकि डबल वैल्यू डबल में ही स्टोर हो रही तो कोई टाइप कास्टिंग नहीं होगी। सीधे मीन आउटपुट क्या आएगा? थ्री पॉइंट टू एक वैल्यू तो हो गई, बाकी पाँच ज़ीरो ठीक है? तो ये था हमारा टाइप कास्टिंग का टॉपिक इम्प्लिसिट और एक्सप्लिसिट thank you.